तो भाई सेथ रॉलिंग के अंदर तो मतलब कुछ चुल मची थी, जिस वजह से उन्होंने बैकी लिंच का जो इतना अच्छा टाइटल रेंज चल रहा था उसको मतलब बेकार करके रख दिया और बैकी लिंच को यहाँ पर प्रेग्नेंट कर दिया। और ऐसी कुछ कह सकते हैं चुल यहाँ पर जॉन मॉक्सली के अंदर मच चुकी है, जहाँ पर उन्होंने यहाँ पर Renee Young को प्रेग्नेंट कर दिया है और Renee Young यहाँ पर प्रेग्नेंट हो चुकी है, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। साथ ही हम बात करेंगे Rhea Ripley के बारे में, जो कि इस हफ्ते हमें देखने को मिल सकती है स्मैकडाउन के अंदर और वो टीम स्मैकडाउन का पार्ट हो सकती हैं। कैसे क्या पूरी चीज़ें होने वाली है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। साथ ही हम बात करेंगे आज के डायनामाइट के एपिसोड के बारे में, एक ग्रुप के बारे में जो कि WWE के अंदर हमें आता हुआ दिखाई दे सकता है बहुत ही जल्दी, तो इसके बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी कुछ कमाल की अपडेट्स होने वाली हैं इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो बस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बस सबसे पहले हम बात करते हैं आज के AEW Dynamite के बारे में। अब यहाँ पर मैंने पूरा शो मतलब अच्छे से देखा नहीं है, तो मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही कवर करूँगा जो कि बड़ी चीज़ें हमें देखने को मिली आज के डायनामाइट के एपिसोड में। तो यहाँ पर हमें आज देखने को मिलने वाली थी कैनी ओमेगा और साथ ही जॉन मॉक्सली की contract signing. तो इनकी contract signing हमें देखने को मिलने वाली थी, जैसे कि हमें पता है इनका मैच हमें देखने को मिलने वाला है दो दिसंबर के डायनामाइट के एपिसोड में, तो उसी की यहाँ पर contract signing हमें देखने को मिली थी। कैनी ओमेगा हमें देखने को मिले और बिल्कुल कैनी ओमेगा यहाँ पर तो बिल्कुल मुझे एनजेपीडब्ल्यू वाले कैनी ओमेगा जैसे लग रहे थे, बिल्कुल यहाँ पर वो सूट बूट में आए थे contract signing के लिए। लेकिन वहाँ पर हम देखते हैं जॉन मॉक्सली का थीम म्यूजिक प्ले होता है, लेकिन जॉन मॉक्सली वहाँ पर आते नहीं है। और बाद में जब कैमरा मतलब बैक स्टेज आता है तो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि जॉन मॉक्सली के ऊपर किसी ने अटैक कर दिया है वहाँ पर। तो पता नहीं किसने यहाँ पर जॉन मॉक्सली के ऊपर अटैक करा, क्या पता कैनी ओमेगा नहीं करा हो, लेकिन इसके पीछे कुछ भी अभी पता नहीं है। तो यहाँ पर जो जो contract signing थी वो तो होती हो पाती नहीं है, लेकिन कैनी ओमेगा तो वहाँ पर अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन कर देते हैं, लेकिन जॉन मॉक्सली तो वहाँ पर आ पाते नहीं है। और साथ ही हमें एक और बड़ी चीज़ देखने को मिली आज के डायनामाइट डायनामाइट के एपिसोड में, जहाँ पर मेन इवेंट में हमने मैच देखा था Cody and Darby Allin versus Brian Cage and Ricky Starks के बीच। और ये वाला मैच तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और इस मैच को यहाँ पर ब्रायन केज और रिकी स्टार्क ने जीत लिया। लेकिन मैच के बाद यहाँ पर हम देखते हैं ब्रायन केज और रिकी स्टार्क की जो टीम है वो अटैक करती है डर्बी एलन और Cody के ऊपर, और बाद में उनको बचाने के लिए आते हैं will Hobbs, जो कि हमें पता है will Hobbs अभी इन्हीं के साथ चल रहे हैं, इन्हीं की टीम में चल रहे हैं। वहाँ पर वो चेयर लेके आते हैं और यहाँ पर ब्रायन केज वगैरह की टीम यहाँ से बाहर निकल जाती है। और will Hobbs का हम देखते हैं वो जो ब्रायन केज का FTW belt है उसको उठा लेते हैं और उसी बेल्ट से यहाँ पर Cody के ऊपर अटैक कर देते हैं। तो यहाँ पर will Hobbs का हमें हील टर्न देखने को मिला, हील टर्न उन्होंने ले लिया और यहाँ पर उन्होंने टीम टैस को यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है, वो उनकी टीम में आ चुके हैं। और बाद में यहाँ पर जो टैज है उन्होंने भी अपने ट्विटर के ऊपर ये वाली फोटो को डाला था, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं will Hobbs यहाँ पर टीम टैज का पार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये कुछ बड़ी चीज़ें हमें देखने को मिली आज के डायनामाइट के एपिसोड में, उसके मेन इवेंट में, जहाँ पर हमने देखा will Hobbs का हील टर्न हो गया और यहाँ पर उन्होंने टीम टैज को यहाँ पर ज्वाइन कर लिया। साथ ही हमें क्रिस जेरिको का भी इनर सर्कल देखने को मिला था, जहाँ पर वो लास Las Vegas में है।
अब यहाँ पर मैंने इस पूरे सेगमेंट को अच्छे से देखा नहीं है, मतलब डायनामाइट के एपिसोड को ही अच्छे से देखा नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर कह सकते हैं ये कुछ फनी सेगमेंट था जो कि हमें यहाँ पर देखने को मिला। लेकिन बड़ी चीज़ ये थी कि आज के डायनामाइट के एपिसोड में हमें जॉन मॉक्सली के ऊपर किसी ने अटैक करा और साथ ही will Hobbs का यहाँ पर हील टर्न हो गया। तो अगर आपने आज का डायनामाइट का एपिसोड देखा तो कमेंट करके बताना कि आपको आज का डायनामाइट का एपिसोड कैसा लगा। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस यहाँ पर Renee Young और जॉन मॉक्सली थे, तो आज के डायनामाइट के एपिसोड में यहाँ पर जॉन मॉक्सली का एक प्रोमो हमें देखने को मिलता है जो कि पहले से उनका सेगमेंट रिकॉर्डेड था, वहाँ पर हमें देखने को मिला था। और उसी सेगमेंट के चलते यहाँ पर जॉन मॉक्सली ने एक बड़ी बात को रिवील करा, जहां पर उन्होंने बताया उनकी घर पर जो वाइफ है वो यहाँ पर प्रेग्नेंट है। और वाइफ कौन है जॉन मॉक्सली की हमें पता है, वो है Renee Young. तो Renee Young यहाँ पर प्रेग्नेंट है, तो काफ़ी कह सकते हैं बड़ी यहाँ पर न्यूज़ निकल के आई। और डायनामाइट के एपिसोड में जब जॉन मॉक्सली का ये सेगमेंट चल रहा था तो ऐसा लग रहा था वो यहाँ पर सेगमेंट कुछ मतलब और ही था उनका उनका वो अपने वर्ल्ड टाइटल के बारे में बता रहे थे, लेकिन ऐसा लग रहा था फ्लो फ्लो में उनके मुंह से ऐसा निकल गया कि यहाँ पर Renee Young Pregnant हैं, क्योंकि अगर ये वाली बड़ी अनाउंसमेंट होती तो ये यहाँ पर Renee Young कर सकती थी अपने सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन ऐसा लग रहा है मुझे ये यहाँ पर जॉन मॉक्सली के मुँह से ऐसा निकल गया, पता नहीं है मुझे ऐसा लगा। बाकी का जो भी अनाउंसमेंट थी वो तो हो चुकी है और उसके बाद तो यहाँ पर कह सकते हैं प्रो रेसलिंग वर्ल्ड के अंदर काफ़ी कुछ मतलब बातें खड़ी हो गई, मतलब बातें खड़ी होने से मतलब हंगामा सा हो गया कि एकदम से ये न्यूज़ निकल के आई। यहाँ पर टोनी खान ने भी मतलब कॉन्ग्रेचुलेट करा जॉन मॉक्सली और Renee Young को, और काफ़ी सारे सुपरस्टार ने भी यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेट करा है। तो कह सकते हैं काफ़ी अच्छी बात है। अभी हम देख रहे हैं शायद रॉलिंग बैकी लिंच का कल ही हमने देखा था उनका फोटो शूट यहाँ पर हुआ था, उनकी फोटोज़ वगैरह निकल के आई थी, बैकी लिंच ने शेयर करी थी, और आज जॉन मॉक्सली और Renee Young की भी यहाँ पर ये न्यूज़ निकल के आई। तो, तो यहाँ पर सील्ड भाई मतलब भले ही अलग अलग चल रहे हैं लेकिन मज़े पूरे कर रहे हैं और बिल्कुल एक जैसे ही सीन हमें यहाँ पर हमें यहाँ पर देखने को मिला। बाकी कमेंट करके आप लोग मुझे बताना आपका क्या कहना है इस अनाउंसमेंट के बारे में, Renee Young के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताना। अगली अपडेट के बारे में बात करें जो कि गाइस एक सुपरस्टार के बारे में जो कि मेन रोस्टर के अंदर बहुत ही जल्दी आने वाला है आने वाला है या फिर आने वाली है, और यहाँ पर ये टीम स्मैकडाउन का पार्ट हो सकता है, मतलब वुमेन्स की टीम में टीम स्मैकडाउन का पार्ट हो सकता है। और यहाँ पर ये सुपरस्टार है Rhea रिप्ली। तो Rhea Ripley को लेकर अब ऐसे रूमर्स आ रहे हैं कि Rhea Ripley इसी हफ्ते की स्मैकडाउन में हमें देखने को मिल सकते हैं। जिस तरीके से हमने देखा आज उनका मैच हुआ था ये सराय के साथ एनएक्सटी वुमेन चैंपियनशिप के लिए, और वहाँ पर वो वाला मैच वो जीत नहीं पाई। तो Rhea Ripley को लेकर अब जो लेटेस्ट मतलब न्यूज़ निकल के आ रही है, रूमर्स निकल के आ रहे हैं, वो बताया जा रहा है कि रिया, Rhea Ripley अब उस मैच को हार चुके हैं, तो वो मेन रोस्टर के अंदर आने वाली है, उनका कॉल अप होने वाला है। और जो Rhea Ripley है वो टीम स्मैकडाउन के अंदर हमें देखने को मिलेंगी, जो उनकी वुमेन्स की टीम होने वाली है सर्वाइवर सीरीज में, उसमें हमें देखने को मिलेंगी। क्योंकि अभी तक हम बात करें तो उसमें बियंका बेलियर हैं, रूबी राइट और लिव मॉर्गन है। तो अभी ज़्यादा टीम कह सकते हैं उनकी बड़ी लग नहीं रही है और उनकी टीम का ज़्यादा कुछ मतलब अभी लीडर भी कोई दिखाई दे नहीं रहा। तो हो सकता है यहाँ पर Rhea Ripley टीम स्मैकडाउन को ज्वाइन करें और उनकी लीडर बन के निकल के आएँ। तो मुझे तो काफ़ी ना ये कह सकते हैं न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी कि Rhea Ripley आके टीम स्मैकडाउन को ज्वाइन करेंगी। बाकी का देखते हैं इस हफ्ते की स्मैकडाउन में क्या होता है। इसी हफ्ते की स्मैकडाउन में सारी चीज़ें रिवील हो जाएंगी क्योंकि लास्ट स्मैकडाउन होने वाला है सर्वाइवर सीरीज से पहले। तो देखते हैं इस हफ्ते की स्मैकडाउन के अंदर Rhea Ripley हमें देखने को मिलती है या फिर नहीं। बात करेंगे अपनी लास्ट अपडेट के बारे में जो कि है गाइस एक ग्रुप के बारे में जो कि WWE के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। और ये ग्रुप है Impact Wrestling का। Impact Wrestling के अंदर आपने देखा होगा Rascalz का जो ग्रुप है, उनकी जो टैग टीम है वो हमें देखने को मिल सकती है WWE के अंदर। क्योंकि अगर आपने लास्ट नाइट मतलब कल का Impact Wrestling का एपिसोड देखा होगा, मैं उसको कवर कर नहीं पाया था, वैसे मैं आपको हर हफ्ते बता ही देता हूँ। तो कल यहाँ पर Rascalz का Impact Wrestling के अंदर आखिरी मैच था, उनका फेयरवेल मैच था।
जो कि उन्होंने जीत ही लिया था, जीत लिया था या फिर वो हार गए थे उस मैच को। लेकिन मैच के बाद यहाँ पर काफ़ी वो इमोशनल मोमेंट था जहाँ पर ये तीनों सुपरस्टार यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गए थे। रिच स्वान भी यहाँ पर थे और काफ़ी ज़्यादा इमोशनल मोमेंट था क्योंकि वहाँ पर Impact Wrestling के अंदर उनका आखिरी दिन था, आखिरी उनकी विदाई थी, फेयरवेल वाला मैच था। और अब यहाँ पर जो Rascalz हैं वो Impact Wrestling का पार्ट नहीं रहे, Impact Wrestling से वो जा चुके हैं। अब मुझे यहाँ पर मतलब पता नहीं है कि सच में मतलब ऐसा कुछ फेयरवेल मैच था या फिर ये कुछ मतलब स्टोरी लाइन टाइप की है, क्योंकि वहाँ पर हमने देखा था जब ये बैक स्टेज जा रहे थे तो वहाँ पर इनके ऊपर अटैक करा था कैन सैमरॉक और साथ ही सैमी कैलन ने। तो पता नहीं है यहाँ पर ये स्टोरी लाइन है या फिर सच में जो Rascalz हैं वो Impact Wrestling से जा चुके हैं। वैसे मुझे लग रहा है ये जा ही चुके हैं। और इसके बाद ही यहाँ पर कुछ ऐसी न्यूज़ निकल के आई कि ये WWE के अंदर हमें देखने को मिल सकते हैं, मतलब WWE इंटरेस्टेड है Rascalz को यहाँ पर साइन करने में, इनको WWE के अंदर लाने में। और अगर Rascalz आते हैं WWE के अंदर तो कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, WWE के टैग टीम डिवीजन में काफ़ी कुछ कह सकते हैं इंप्रूवमेंट होगी, क्योंकि अभी हम हाल ही की बात करें तो WWE के पास हमें पता है ज़्यादा कुछ टैग टीम्स है नहीं है WWE के अंदर। और अगर Rascalz जैसा ग्रुप आता है WWE के अंदर जो कि Impact Wrestling में पहले से काफ़ी कुछ कमाल कर चुके हैं, तो ये सच में कह सकते हैं काफ़ी कुछ बड़ा ग्रुप होगा। बस वो अलग बात है कि WWE के अंदर हम देखते हैं मतलब बाहर तो टैग टीम्स अच्छी होती हैं, लेकिन WWE के अंदर आके उनका कबाड़ा हो जाता है। जैसे कि रिसेंट एग्जाम्पल हम काफ़ी सारी टैग टीम्स की बात कर सकते हैं, रिवाइवल की बात करें या फिर AOP की बात करें, उनके साथ ज़्यादा कुछ हुआ नहीं था। तो Rascalz अगर WWE के अंदर हमें देखने मिलते हैं तो मैं तो यही चाहूँगा इनके साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो, कुछ मतलब इनकी बेकार बुकिंग नहीं हो। बाकी का आगे चल के देखते हैं Rascalz हमें WWE के अंदर देखने को मिलते हैं या फिर नहीं, और क्या ये Impact Wrestling की स्टोरी लाइन है कि Impact Wrestling के अंदर ये वापस हमें देखने को मिलता है। आगे चल के देखते हैं क्या पूरा सीन होता है। वैसे कमेंट करके आप लोग मुझे बताना क्या आप Rascalz को यहाँ पर WWE के अंदर देखना चाहेंगे या फिर नहीं, इसके बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक के बिना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बस फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।